गाईज आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में स्वागत है और गाईज आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप सभी लोग अपने स्मार्टफोन में Snapchat एप्लिकेशन यूज करते हैं और इसमें आपको कैमरे का प्रॉब्लम्स यहाँ पे सो हो रहा है तो इस application में camera जो है वो बिल्कुल भी work नहीं कर रहा है तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को इसका solution बताने वाला हूँ कि कैसे आप सभी लोग इस problem को solve कर सकते हैं तो गाईज आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा end तक watch करिए और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक ने किया है तो लाइक कर दिजी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी So guys चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर मैं आपको बताओंगा दोस्तो कि कैसे आप इसमें कैमरा प्रॉबलम को सॉल्व कर सकते हैं तो इसको fix करने के लिए आपको सबसे पहले प्रेश्टोर में जाके इस application को सबसे पहले आपको अफ्डेट करना है अपडेट करने के बाद दोस्तो आपको अपने फुन में सेटिंग को ओपन करना है सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एक ओप्शन मिलता है एप्लिकेशन का तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको manage apps को option मिलेगा तो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक नया page open हो जाता है तो यहाँ पे आपको बहुत सारे applications दिखेंगे तो यहाँ पर आपको Snapchat application को यहाँ पर आपको search करना है तो यहाँ पर आप लिख के भी search कर सकते हैं दोस्तों तो यहाँ पर यह जो application है वो आपके सामने आ जाएगा तो अब आपको इस application को open करना है open करने के बाद यहाँ पर आपको storage को option मिलेगा तो आपको यहाँ पे क्लिक करने है यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले data clear करना है यानि की clear कैचे करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक option मिलता है application permission का या तो फिर app permission का option मिलेगा तो आपको यहाँ पे क्लिक करने है यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक option मिलता है camera का तो यहाँ पे जो camera का option आपको दिखाई दे रहा है तो इस वाले option पे आपको click करने है यहाँ पे click करने के बाद दोस्तो आपको यहाँ पे allow only will using the app पे select करना है जैसे ही आप इस camera वाले option को allow only will using the app वाले option पे select करते हैं तो दोस्तों आपके phone में camera जो है वो work करने लगेगा और इस application में camera का problem आपको दिखाई नहीं देगा तो इस तरीके से आप सबी लोग इस problem को solve कर सकते हैं तो guys अगर यह video आपको अच्छा लगा हो तो like कर दिजे और channel को अभी तक आपने subscribe नहीं किये तो हमारे channel को subscribe कर लिजे